Maharashtra में लगातार बढ़ता जा रहा है कोरोना का संकट, साथ ही खून का संकट भी क्या बढ़ रहा है? क्योंकि खबरें आ रही हैं कि मुंबई समेत महाराष्ट्र के जो ब्लड बैंक हैं वहां पर खून की कमी हो गई है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टेट ब्लड काउंसिल के assistant director mister Arun Thorat ji हैं। डॉक्टर साहब, अभी जो सिचुएशन है, जो ब्लड बैंक को लेकर के है, खून की कमी को लेकर के है, कितनी जो है महाराष्ट्र में दिक्कत वाली बात हो गई है?
सर मैं एक बात बताता हूँ, हर साल अप्रैल मई जून इन दिनों में ब्लड कलेक्शन ये कम होता है। उसकी वजह ऐसी है कि इन दिनों में स्कूल कॉलेजेस जो रहते हैं इनको छुट्टियां रहती है, बहुत सारे लोग अब बाहर घूमने जाते हैं। मेन ब्लड कलेक्शन ये यूथ जो कॉलेजेस है वहाँ से मिलता है और IT sector है, कॉरपोरेट ऑफिसेस है। तो ये हर साल की बात हुई है। एक तो धूप रहती है छुट्टियाँ की वजह से, ये मैं बोला अभी, लेकिन इसमें अभी एडिशन Covid-19 का हो गया है। तो इसकी वजह से जो ब्लड कैंप्स लेने वाले हमारे ऑर्गेनाइजर्स वगैरह है, बहुत सारे सोशल रिलीजियस पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस है, तो उनको बहुत सारी दिक्कतें आ रही है। बहुत सारे लोग सामने आते नहीं है डर की वजह से। तो अपना जो शासन का प्रोटोकॉल है वो सब ये करके छोटे छोटे कैंप्स लेना बहुत ज़रूरी है ताकि ये संभाव्य जो ब्लड शॉर्टेज है ये टल सके।
सर, अगर मैं मौजूदा स्थिति की बात करूं तो कितना ब्लड की ज़रूरत है जो है मुंबई शहर को या फिर पूरे राज्य को, और कलेक्शन नहीं हो पा रहा है? और अगर ये नहीं हो पाया, जैसे कि बहुत सारे अस्पताल में कोविड के मरीज आ रहे हैं, उनको भी ज़रूरतें पड़ रही हैं ब्लड की, तो अगर ये कलेक्शन नहीं हो पाया तो दिक्कतें कितनी बढ़ेंगी? इसके लिए क्या लोगों को क्या करना चाहिए और सरकार क्या कदम उठा रही है?
सर आज की स्थिति ऐसी है कि पूरे महाराष्ट्र में 25,000 ब्लड यूनिट्स अवेलेबल है। महाराष्ट्र में ये जो वॉलंटरी ब्लड डोनेशन की ये है एक्टिविटी बहुत अच्छी तरह से चलती है। Social, religious, political organisations, school, colleges, IT sectors, corporate offices, ये सब इसमें बहुत सारा इन्वॉल्वमेंट इनका रहता है। आज की स्थिति में भी पूरे देश में महाराष्ट्र ये अव्वल नंबर है ब्लड कलेक्शन में, लेकिन इन दिनों में ये दिक्कतें आ रही है कि इससे भी पिछली साल से भी ये सब ऑर्गेनाइजेशंस, ब्लड डोनर्स, इन्होंने इस पे मात किया है और शॉर्टेज नहीं होने दिया। वैसे ही संभव स्थिति देख के शासन ने भी सब तरफ से आह्वान किया है। माननीय मंत्री महोदय, मुख्यमंत्री महोदय, इन्होंने भी आह्वान किया है कि छोटे छोटे ब्लड डोनेशन कैंप्स लिए जाए और ये अप्रैल मई जून, ये जो मेन क्रिटिकल मंथ्स है, इनमें शॉर्टेज ना हो।
सर, क्योंकि स्कूल कॉलेज बंद है जैसा कि आपने बताया और वर्क फ्रॉम हो गया है, अभी मिनी लॉकडाउन की स्थिति आ गई है, तो ऐसे में आप लोग किस तरह से प्लानिंग कर रहे हैं, किन लोगों से बात कर रहे हैं और कैसे कैंप ऑर्गेनाइज करने वाले हैं ताकि जो है ब्लड की कमी ना होने पाए?
इन दिनों में SBTC state blood transfusion council की तरफ से सब रिलीजियस और कॉरपोरेट ऑफिसेस और सब तरफ के जो ऑर्गेनाइजेशंस उनको लेटर्स दिया है। माननीय मंत्री महोदय श्री राजेश टोपे साहब ने भी सब ऑर्गेनाइजेशंस को लेटर्स दिया है कि छोटे छोटे कैंप्स लिया जाए। वैसे ही हाउसिंग सोसाइटीज़, मुंबई में बहुत सारे हाउसिंग सोसाइटीज़ है, उनको भी आह्वान किया है कि अपने अपने सोसाइटीज़ में छोटे छोटे कैंप्स लिया जाए ताकि शॉर्टेज ना हो।
अमूमन सर किसी भी ब्लड बैंक में या आप लोगों के पास कितना ब्लड हरदम होता है ताकि कभी कोई दिक्कत नहीं होती है, और अभी जो कितनी शॉर्टेज देखने को मिल रही है?
कैसा है साहब, ये इमरजेंसी कभी पहले से मालूम नहीं होती है, इसलिए हर ब्लड बैंक में कम से कम एक 8-10 दिन टेस्टेड ब्लड रहेगा, ऐसी प्रिकॉशंस लेना बहुत ज़रूरी है, ताकि समझो एक आधे डिजास्टर हो गया और टाइम पे अगर ब्लड नहीं है, उसके बाद में अगर तुम आह्वान करेंगे तो ब्लड डोनेशन, उसके प्रोसेसिंग, उसके टेस्टिंग, उसके लिए 5 या 6 घंटे का टाइम चला जाता है। ये बहुत इम्पोर्टेंट टाइम चला जाता है। इसीलिए हर ब्लड बैंक में हर ब्लड ग्रुप का 5 या 7 दिन पूरेगा इतना ब्लड स्टॉक रखना ही चाहिए।
एक अंतिम सवाल सर कि जो लोग हैं, मान लीजिए जो ब्लड डोनेट करना चाह रहे हैं लेकिन वो अभी उनके सामने है कि वो ऑफिस नहीं जा पा रहे हैं, घर से नहीं निकल पा रहे हैं, तो ऐसे में क्या सरकार की तरफ से, आप लोगों की तरफ से कोई ऐसी सुविधा, ऐसा नंबर प्रोवाइड किए गए हैं कि वो उस पर कॉल करके वहाँ पे जानकारी ले सकते हैं और अपनी सुविधा अनुसार वहाँ जा कर के अगर वो ब्लड डोनेट करना चाहते हैं तो दे सकते हैं?
सर, इसके बारे में अपने जहाँ रहते हैं वहाँ नज़दीक की जो ब्लड बैंक्स है उनको भी अपन तुम जाके ब्लड डोनेट कर सकते हैं। और जहाँ पे कैंप्स भी लगाए, बहुत सारे अभी कैंप्स भी कर रहे हैं लोग, वहाँ पे भी कैंप लगा सकते हैं। और
आप अपने काउंसिल की तरफ से जो है, स्टेट बैंक काउंसिल की तरफ से आप कोई अपील करना चाहेंगे लोगों से?
मैं ये अपील करना चाहूँगा, आज की घड़ी में देश इतना प्रगत हुआ है, पूरा देश इतना प्रगत हुआ है, हर एक बात निकाल सकते हैं, लेकिन ब्लड ही एक ऐसी चीज़ है वो आर्टिफिशियल बना नहीं सकते। अब तक उसको कोई भी पर्याय उपलब्ध नहीं हुआ है। वो कोई कारखाने में बनता नहीं है, कोई दुकान में बनता नहीं है, एक ही कारखाना है और वो है मानव शरीर। मानव शरीर में ये ब्लड में तैयार होता है और एक बार ब्लड देने से तुम 4 लोगों की जान बचा सकते हैं। इसलिए ये बहुत अच्छा पुण्यकर्म है। दिन बे दिन ब्लड की रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ रही है। इसकी वजह से thalassemia, haemophilia, sickle cell anaemia के इतने छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको हर 10 दिन में ब्लड देना बहुत ज़रूरी है। उनको अगर ब्लड दिया नहीं तो इनकी जान भी खतरे में जा सकती है। तो मैं सब जो डोनर्स है, एलिजिबल डोनर्स और जो ऑर्गेनाइजर्स है, उनको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि आप छोटे छोटे कैंप्स लीजिए और लाखों लोगों के प्राण बचाइए।
माना कि कोरोना संकट है, इस संकट में आप लोगों को घर से निकलने पर मनाही है लोगों से मिलने की, लेकिन कहते हैं रक्तदान महादान। अगर आप रक्तदान करते हैं तो कई लोगों की ज़िंदगी बचा सकते हैं। क्योंकि इस वक्त महाराष्ट्र राज्य को, मुंबई शहर को रक्त की, खून की बहुत ही ज़रूरत है। तो ABP news भी आपसे अपील करता है कि अगर आप ब्लड डोनेट करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी केंद्र से संपर्क करें और वहां पर जाकर रक्तदान जरूर करें, क्योंकि जो मुंबई महाराष्ट्र राज्य में संकट आया है, ब्लड की कमी देखने को मिल रही है, वो पूरी हो सके और यहाँ के बहुत सारे लोगों की हम जान बचा सकें। कैमरामैन जावेद के साथ राजेश त्रिपाठी, ABP news, Mumbai.
ABP news आपको रखे आगे।